दुबई कोर्ड कि तुम क्या बात कर रहे हो तिरी चार बेहने और एक माँ इधर नहीं डेह रही तु देख मैं कया करती हूं उनके साथ तु चिल कर किसी रंडी की और अलाद मैं किसी से मिलने नहीं गए हूं दले तुम्हें किसने का मैं तुम्हारी बीवी हूँ हमारी डाइवोर्ट को डेट साल हो गया कुते और पैसे उसको वापस कर दो ठीक है ना और दफ़ा हो जाए यहां से हरामजा बिस्मिल्यारभ्मारख्यम, अस्सलाम अलेकूम, मैं सथखटक, एक पाकिस्तानी, एक बेटा और एक मजबूर बाप के तौस्ट से एक मेसेज रिकार्ड कर रहा हूँ अरसादराज से मेरे उपर बहुत से लिकेशन लगी, मेरे एकस वाइफ ने मेरे उपर बहुत से लिकेशन लगए, मैं खामोश रहा मुझे पस मीडिया पर मुझे सोशल मीडिया पर जलील किया गया मैं खामोश रहा, मेरे बड़ों ने मुझे कहा, मेरे दोस्तों ने मुझे कहा अलमा साबाने कहा कि आपने बात नहीं करनी, आपने सबर करना है और सबर करने वाला अल्ला का साथी होते हैं नहीं किया लेकिन आज मेरी जात के साथ साथ मेरे बच्चों की उपर आ गई है तो मैं अपने बच्चों के लिए कभी भी छुप नहीं रह सकता मैं आज आपकी तवस्त से, मीडिया की तवस्त से, सोशल मीडिया की तवस्त से अपनी एक्स वाइफ को पचास करोर कर जाना बेच रहा हूँ इसके साथ साथ मैं आप सब को बताता चलूँ कि मेरे बच्चे जो है वो अमेरिकन सिटीजन है और वो दुबई की रेजिडेंस है लास्ट येर से हमारी कस्टिडी के केस चल रहा है दुबई में और दुबई हाई कोट ने 10 जून 2020 को मेरे बच्चे मेरे हक में फैसला दे के मेरे हवाले करने का हुकम दिया है मेरे बच्चों का नाम दुबई E.C.L. में है बच्चे ट्रेवल नहीं कर सकते बगए मेरे जाज़त के अकोट के जाज़त के लेकिन अनफॉर्चिन नेटली मेरे बच्चे दुबई से मिसिंग है और दुबई से वो गयब है ना उनके पास यूएस पासकोट है ना कुछ और है कुछ अरसे पहले मुझे एक समन मिला मुझे एक समन मिला मेरे एक्स वाइफ की वरे तरफ से और उसके उपर हजारों ऐलिगेशन पिर लगी है मेरे उपर जो कि मेरे लायर्स अटरनी पाकसितान में उसको देख रहे हैं मेरे बचों के जो सहा और जो मैं सहरा हूँ मैं अभी चुप नहीं रह सकता क्योंकि मैं बता दूँगा सब कुछ क्या क्या मारसाथ हुआ है और क्या क्या हो रहा है सबसे पहले मेरे गौर्णमर्ण पाकस्तान से रिक्वेस्ट है कि मेरे बच्चों को पाकस्तानी पासपोर्ट किस ने इशू किया दूबई से ये ऐलिगेशन ऐसी है कि आपने तीन कंट्रीज की सा को खत्रे में डाला हुआ है एक दूबई, इमरात, एक यूएस से और एक पाकस्तान मुझे नहीं पता मेरे बच्चे कैसे स्मगल हुए हैं, कैसे वो लेके चली गए और किस हालात में मेरे बच्चे हैं, मुझे कुछ नहीं पता डेट साथ, चबईस सिप्टमबर 2019 को लास्ट है मैं दुबई में मैंने अपने बच्चों को देखा ता मैंने तवक्ल किया अल्ला की खातिर इसको इजदती सर इसके सर पे डुपटा रखा, लेकिन मुझे नहीं पता दा कि मेरी एक गल्दी मुझे कहां से कहां पहुँचा देगी, मैं पूरी दुनिया में इस औरत ने मुझे ऐसा रस्वा किया, ऐसा में रूपर एलिकेशन फे मैंने उनको अरसा धरासी नहीं देखा, मैंने अपने हातों से उनको पाला है, मैंने उनको अपनी हातों से जमदर पाला है, मैं आपको क्या बताओ, लेकिन खुद्रत देखे मेरी बहुत सखत इम्तिहान ले रहा है, मैं मुझे समझ नहीं क्या करूँ, मुझे इंसाफ चाह I am requesting US mission in Pakistan, US mission in Dubai to investigate this matter because they are American citizen and I want my kids as soon as possible. I want them to bring them in justice, my ex-wife. I want the free and fair investigation. She threatened me, she threatened my family. I can't do anything else, Zaidah Malik. I can't do anything else. I can't do anything else. You have done anything, Allah has done anything, Pakistan is. My friends are my Pakistanis. And Inshallah, Inshallah, It will be an excuse, it will be an excuse. And I will all of you will be a trust, that you will be a trust. Allah has all of you all, and Allah immediately will be a trust. I will be grateful. Peace be upon you. झाल